Asalamo alikum वरहमतुल्लाह। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, अगर आप अपना अकाउंट सऊदी अरब के किसी भी बैंक में online open करवाते हैं तो आपके पास आपका अबसर अकाउंट होना चाहिए और आपका national address national address के पोर्टल पर रजिस्टर होना चाहिए, तभी आप सऊदी अरब के किसी भी बैंक में ऑनलाइन अपना account open कर सकते हैं। लेकिन अभी बहुत सारे लोगों के पास national address और अबसर का अकाउंट होने के बाद भी Al Rajhi bank में online account open नहीं हो रहा है। सो दोस्तों, आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे वो कौन सी गलती है जिसकी वजह से आपका account Al Rajhi bank में online open नहीं हो रहा है। दोस्तों, अगर आपने भी अपना national address register करते वक्त अपने national address में अपना street name अगर ऐड नहीं किया है तो आपका online account Saudi Arabia के किसी भी बैंक में नहीं होगा। सो दोस्तों, अगर आपका भी online account open करते वक्त error आता है Nafaj के पेज पर, तो आप इस video को बिना स्किप किए शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। आज के इस video में मैं आप लोगों को bataoonga कि आप अपने national address पर कैसे चेक करेंगे कि आपके national address पर street name add हुआ है या नहीं हुआ है।
और अगर आपके national address में street name show नहीं हो रहा है तो आप अपने national address में street name को कैसे update करेंगे।
दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें। चैनल का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, subscribe करने के कोई भी पैसे नहीं लगते। और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव video देखने के लिए बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।
सबसे पहले आप अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र open करेंगे। ब्राउज़र को open करने के बाद आप यहाँ पे सर्च बार में टाइप करेंगे national address. National address type करने के बाद आप यहाँ से इसको सर्च करेंगे। आप जैसे ही सर्च को प्रेस करेंगे आपके सामने एक नया पेज open हो जाएगा। यहाँ पर आपको register dot address dot gov dot S A एक लिंक मिल जाएगा। यहाँ से आप इस लिंक को open करेंगे। लिंक को open करने के बाद यहाँ से आप थ्री डॉट को प्रेस करेंगे और यहाँ से आप डेस्कटॉप साइट को सिलेक्ट कर लेंगे। डेस्कटॉप साइट को सिलेक्ट करने के बाद आपको इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप रजिस्टर इंडिविजुअल को प्रेस करेंगे। रजिस्टर इंडिविजुअल को प्रेस करने के बाद यहाँ से आप मैनेज ए रजिस्टर्ड एड्रेस को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही मैनेज ए रजिस्टर्ड एड्रेस को प्रेस करेंगे आपके सामने एक नया पेज open हो जाएगा। यहाँ पर आप अपना नेशनल आईडी यानी इकामा नंबर इंटर करेंगे।
और यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। कामा नंबर और मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ से आप वेरीफाई को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही वेरीफाई को प्रेस करेंगे, आपका जो भी मोबाइल नंबर national address के साथ लिंक होगा, उस मोबाइल नंबर पर एक फोर डिजिट का वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा। आप उस वन टाइम पासवर्ड को यहाँ पर इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप वेरीफाई को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही वेरीफाई को प्रेस करेंगे, आपका जो भी national address national address registered portal पर रजिस्टर होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा।
अगर आप अपने national address में देखना चाहते हैं कि street name update है या नहीं है, तो यहाँ से आप प्रूफ ऑफ एड्रेस को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही प्रूफ ऑफ एड्रेस को प्रेस करेंगे, आपके सामने आपके national address की सारी डिटेल्स शो हो जाएगी। यहाँ पर आप एक बार चेक कर लें आपके national address में street name update है या नहीं है। यहाँ पर आपको street name show हो जाएगा। अगर आपके national address में
अगर आपका street name update नहीं है तो यहाँ से आप बैक को प्रेस करेंगे। बैक को प्रेस करने के बाद यहाँ से आप update एड्रेस को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही update एड्रेस को प्रेस करेंगे, आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से अगर आप विला में रहते हैं तो आप विला को सिलेक्ट करेंगे, या आप फ्लैट में रहते हैं तो यहाँ पर आप फ्लैट नंबर टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप रेंट को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाएगा अपनी एड्रेस को अपडेट करने के लिए। अगर आप मैनुअली अपने एड्रेस को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप पहले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, और अगर आप बाय मैप अपने एड्रेस को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सेकेंड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। और अगर आप अपने करंट लोकेशन से अपने एड्रेस को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप करंट लोकेशन को सिलेक्ट करेंगे। और अगर आप अपने लोकेशन को बाय फ़ोन अपडेट करवाना चाहते हैं तो यहाँ से आप बाय फ़ोन को प्रेस करेंगे। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ से ऑन द मैप को सिलेक्ट करें। आप जैसे ही ऑन द मैप को सिलेक्ट करेंगे, आप इसके सेकेंड स्टेप पर आ जाएंगे।
उसके बाद यहाँ से आप एरिया को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप सिटी को सिलेक्ट करेंगे। सिटी को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अपनी बिल्डिंग नंबर टाइप करेंगे, जो भी आपका बिल्डिंग नंबर फोर डिजिट का होगा आप उस बिल्डिंग नंबर को यहाँ पर इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप वेरीफाई को प्रेस करेंगे। यहाँ पर बिल्डिंग नंबर वेरीफाई होने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे, आपने जो भी एड्रेस को अभी अपडेट किया है वो यहाँ पर आपके स्क्रीन पर शो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से आप फिनिश एंड सेंड को प्रेस करेंगे।
आप जैसे ही फिनिश एंड सेंड को प्रेस करेंगे, आपके एड्रेस को 48 घंटे के अंदर अपडेट कर दिया जाएगा। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।